हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं annapurna and welcome to our channel. आज हम बनाएंगे एक और हेल्दी रेसिपी जिसे यूज़ करने से हमारा वज़न तो कम होता ही है, साथ ही और कई ज़्यादा हमें हेल्थ बेनिफिट्स मिलेंगे। इसे हम मीठा भी बना के यूज़ कर सकते हैं और इसे हम नमकीन भी बना के यूज़ कर सकते हैं। दोनों में से जो भी यूज़ करो, दोनों के कई ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट्स हैं। इसमें काफ़ी मात्रा में आयरन है, कैल्शियम है। तो आइए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो इसके लिए मैंने लिया है ragi का आटा, जिसे फिंगर मिलेट्स भी कहते हैं, जो दिखने में सरसों के दाने जैसा होता है, उसका आटा है। इसे आप घर में भी बना सकते हैं या मार्केट से भी परचेस कर सकते हैं। तो अभी मैंने एक बाउल लिया है, उसमें पहले मैं दो टेबलस्पून ragi का आटा डाल रही हूँ। आपको जितना बनाना है उसके अकॉर्डिंग आप आटा ले लेना। आप ये मान के चलो, अगर आपको एक कप बनाना है, मीन्स एक ग्लास बनाना है, तो एक टेबलस्पून। तो अभी मैंने पहले दो टेबलस्पून आटा लिया है, लेकर इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका घोल बना ले रही हूँ। इस तरीके से घोल बनाने से इसमें गुठलियाँ नहीं रहेगी। अगर हम लोग डायरेक्ट आटे को पानी में डालेंगे, मीन्स गर्म पानी में, तो गुठलियाँ बन सकती है। तो इस तरीके से हमें पहले घोल बना लेना है। तो मैंने एक टेबलस्पून और डाला था, मीन्स मैंने तीन टेबलस्पून ragi का आटा लिया और एक कप में से इतना पानी बचा है। अब मैं और दो कप पानी डाल रही हूँ, मीन्स तीन टेबलस्पून आटे के लिए हमें तीन कप पानी लग रहा है। और ये जो कप है ये ढाई सौ एम एल वाला कप है। तो अभी पानी को मैं बॉईल होने रख दे रही हूँ। तो मैंने गैस के ऊपर पानी रखा है, अभी पानी में मैंने कुछ नहीं रख डाला है, पानी को जस्ट बॉईल होने रख दे रही हूँ। अब आटे को डालने से पहले इस तरीके से हमें एक बार और मिक्स करके डालना है, क्योंकि नीचे आटा जम जाता है। तो अभी मैंने आटे को उबलते हुए पानी में डाल दिया है। डालने के बाद इसे हमें लगातार मिक्स करते हुए पकाना है, अदरवाइज़ ये नीचे पैन में चिपक जाएगा। तो इस तरीके से कंटिन्यूसली मिक्स करते हुए आ, मैंने पहले तीन मिनट तक आ, पकाया है। तीन मिनट बाद इसमें एक उबाल आया है। उबाल आने के बाद गैस का फ्लेम मीडियम करके इसे हमें थोड़ी देर और पकाना है। ये जो रेसिपी है ragi Malt, इसे रागी जावा भी कहते हैं। Ragi में काफ़ी मात्रा में आयरन होता है, तो जिसे एनीमिया का प्रॉब्लम है, खून की कमी है, उसके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। Ragi उबलते समय इस तरीके से सफ़ेद झाग आता है, उसे आप निकाल कर अलग कर सकते हैं, अदरवाइज़ रहने दोगे तो भी कोई इशू नहीं है। ये झाग निकालने से हमारा जो ragi Malt है वो क्लीन और अच्छा दिखेगा। अब इसे एक बार और अच्छे से मिक्स करके रोलिंग बॉईल आते तक पकाना है। पकने के बाद इसे दो तीन मिनट और हमें मिक्स करते हुए पकाना है, ताकि इसमें जो भी कच्चापन है वो निकल जाए। तो इसे पकाने में मुझे पूरे सात मिनट का टाइम लगा। सात मिनट बाद मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। अब इसे मैं उतार कर नीचे रख रही हूँ। अभी ये गर्म है।
गरम में ही हमें आगे का प्रोसीजर करना है। ये रेसिपी आप बच्चों को भी दे सकते हो, बड़ों को भी दे सकते हो, जो ओल्ड एज वाले हैं उनको भी आप दे सकते हो। ये डायबिटिक पेशेंट के लिए भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है, सभी के लिए फ़ायदेमंद है। इसे सुबह मॉर्निंग में या फिर आप लंच में यूज़ कर सकते हो। अगर आप इसे डेली भी ब्रेक एज अ ब्रेकफास्ट भी लोगे तो भी ये काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है और जल्दी इससे वज़न कम होता है। तो अभी मैंने दो बाउल लिए हैं। दो बाउल में आ, मैं थोड़ा थोड़ा ragi Malt डाल रही हूँ क्योंकि इसके हम दो रेसिपी बनाने वाले हैं। अब बाकी का मैंने साइड में रखा है। तो सबसे पहले हम मीठा बनाएंगे, उसके लिए मैं गुड़ यूज़ कर रही हूँ। गुड़ आप गुड़ पाउडर भी यूज़ कर सकते हो या इस तरीके से तोड़कर भी डाल सकते हो। तो अभी मैंने इसमें गुड़ डाला है। गुड़ डालकर इसे मिक्स करके मैं साइड में रख रही हूँ ताकि गुड़ जो है वो अच्छे से मेल्ट हो जाए। गुड़ की जगह आप शक्कर भी यूज़ कर सकते हो, बट गुड़ डालने से वो ज़्यादा हेल्दी रहेगा। अब हम बनाते हैं दूसरा वाला। तो ये है दही, ये थिक कर्ड है। आ, तो सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना। डालने के बाद ये जो दही है इसको हम अच्छे से फेंट लेते हैं, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। यहाँ पे मैं थोड़ा सा पानी का भी यूज़ कर रही हूँ। आप चाहो तो छाछ का भी, बटर मिल्क का भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं वन फोर्थ कप दही था, उसमें मैंने थोड़ा सा और पानी डाला, मीन्स ये हाफ बाउल दही हो गया है। अब ये दही को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको भी मैं डाल रही हूँ ragi Malt में। डालकर इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। आप इसे इस तरीके से नमकीन बनाकर भी पी सकते हो, आप इसे मीठा बनाकर भी, जैसे भी आपका टेस्ट है, मीन्स आपको जो पसंद है वो आप बना के यूज़ कर सकते हो। दोनों का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। पर्सनली मुझे इस तरीके से नमकीन वाला बहुत अच्छा लगता है और मैं इसे डेली यूज़ भी करती हूँ। अब मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। सर्व करने से पहले आप इसमें थोड़े से कटे हुए प्याज और हरा धनिया, मीट डालकर भी दे सकते हो, सर्व कर सकते हो, या फिर आप ऐसे भी पी सकते हो। अगर आपको कर्ड नहीं डालना है और आपके पास कर्ड नहीं है तो सिंपल आप नमक डालकर भी पियोगे तो भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब ये अच्छे से मिक्स हो गया है, मैं इसे भी रख रही हूँ साइड में। अब हम चेक करते हैं हमारा गुड़ मेल्ट हुआ है कि नहीं। अब यहाँ पे मैं गुड़ डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। यहाँ पे आप चाहो तो इसे इसमें थोड़ा सा दूध भी डाल सकते हो, बट मैं वज़न कम करने के लिए यूज़ कर रही हूँ तो इसमें मैं दूध नहीं डाल रही हूँ। बट अगर आप बढ़ते हुए बच्चों को इसे दोगे, छोटे बच्चों को, तो इसमें आप दूध ज़रूर डालिए। अगर आप मीन्स वज़न कम करने के लिए यूज़ कर रहे हो तो दूध डालने की ज़रूरत नहीं है। और अगर डायबिटिक पेशेंट इसे यूज़ कर रहे हैं तो गुड़ भी ना डालें, सिंपल ऐसे ही नमक डालकर आप यूज़ कर सकते हैं। तो अभी मैं सर्व करने से पहले इसमें थोड़ा सा हरा धनिया और पुदीना डाल रही हूँ। डालकर इसे मिक्स करके इसे मैं सर्व करूँगी। जैसे कि मैंने पहले बताया, बिना दही, बिना पुदीना, बिना प्याज के भी आप इसे सर्व कर सकते हो। ऐसे भी ये बहुत अच्छा लगता है। इसे आप गरम ठंडा जैसे चाहे वैसे सर्व कर सकते हो, दोनों तरीके से ये बहुत अच्छा लगता है।
अब मैं इसके ऊपर रख रही हूँ पुदीना। अब हम देखते हैं मीठा वाला। तो मीठा वाला जैसे कि मैंने पहले बताया है, आप चाहो तो इसमें दूध यूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पे दूध का यूज़ नहीं कर रही हूँ और इसमें मैं कटे हुए ड्राई फ्रूट डाल रही हूँ। कटे हुए ड्राई फ्रूट में मैं बादाम, काजू और पिस्ता का यूज़ कर रही हूँ। आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग कोई भी ऐड कर सकते हो या स्किप कर सकते हो। तो अब आप भी इसे ज़रूर बनाइए और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो like, share और subscribe भी ज़रूर करें। Thank you.